नमस्कार दोस्तों, बिहार में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। उससे पहले हम आपको बिहार के एक एक विधानसभा सीट का इतिहास बता रहे हैं, जिससे कि आपको बिहार की राजनीति को समझने में आसानी हो। हम आपको लगातार बता रहे हैं कि वो सीट कब बनी, कब वहां पर पहली बार चुनाव हुआ, आखिरी बार चुनाव कब हुआ और चुनाव में किस पार्टी को जीत मिली, जीतने वाला प्रत्याशी कितने वोट पाया है, हारने वाला प्रत्याशी किस पार्टी का था, कितने वोट पाया। और आज हम आपको बांका जिले की अमरपुर विधानसभा सीट के बारे में बताएंगे। अमरपुर विधानसभा सीट पर दोस्तों अब तक कुल पंद्रह बार विधानसभा के चुनाव हुए हैं। उनमें से चौदह बार मुख्य चुनाव थे, जबकि एक बार यहाँ पर उपचुनाव हुआ। पहली बार यहाँ पर चुनाव उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था और आखिरी बार दो हज़ार पंद्रह में हुआ है। अब आपको ग्राफिक्स से समझाते हैं जिससे कि आपको समझने में और आसानी हो।
तो दोस्तों ये है बांका जिले का मैप और ये जो एरिया आप देख रहे हैं ये एरिया अमरपुर विधानसभा सीट है और यहाँ पर कुल पंद्रह चुनाव हुए हैं। जैसा कि हमने आपको बताया था चौदह बार यहाँ पर मुख्य चुनाव है, एक बार यहाँ पर उपचुनाव हुआ है। उसमें से चार बार congress को जीत मिली है, तीन बार rjd को, दो बार एस एस पी को, दो बार jdu, एक बार जनता पार्टी, एक बार बीजेएस और एक एक बार निर्दलीय और जनता दल को यहाँ से चुनाव में जीत मिली है। अब आपको एक एक चुनाव के नतीजे बताते हैं। पहली बार उन्नीस सौ सत्तावन में चुनाव हुआ तो शीतला प्रसाद भगत congress के उम्मीदवार ग्यारह हज़ार सात सौ इक्यासी वोट पाकर चुनाव जीते और नित्या प्रसाद सिंह निर्दलीय उम्मीदवार यहाँ पर दूसरे नंबर पर थे सैंतीस सौ अस्सी वोट पाकर। और उन्नीस सौ बासठ के चुनाव में फिर से शीतला प्रसाद भगत चुनाव जीतने में कामयाब रहे, congress के उम्मीदवार थे, बारह हज़ार आठ सौ तेईस वोट पाए। और महेश्वरी प्रसाद कापरी जे एस पार्टी के उम्मीदवार बासठ सौ तीन वोट पाकर दूसरे नंबर पर रहे। फिर उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में सुख नारायण सिंह एस एस पी पार्टी के उम्मीदवार सोलह हज़ार आठ सौ अड़सठ वोट पाकर चुनाव जीते, जबकि जे पी यादव बी जे एस पार्टी के उम्मीदवार पंद्रह हज़ार छह सौ तेईस वोट पाकर दूसरे नंबर पर रहे। फिर दोबारा सुख नारायण सिंह चुनाव जीतने में कामयाब रहे उन्नीस सौ उनहत्तर के चुनाव में एस एस पी की पार्टी के तरफ से चुनाव लड़े और पंद्रह हज़ार सात सौ चौंतीस वोट पाकर चुनाव जीते, जबकि बीजेएस ने इस बार टिकट बदलकर जनार्दन प्रसाद यादव को टिकट दिया और वो भी चुनाव में दूसरे नंबर पर रहे, पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर वोट पाए। अब आपको बताते हैं उन्नीस सौ बहत्तर में जब चुनाव हुआ तो जनार्दन यादव यहाँ से बीजेएस के उम्मीदवार चुनाव जीते, तेईस हज़ार छः सौ अस्सी वोट पाए और बलराम राय congress के उम्मीदवार दूसरे नंबर पर रहे, बीस हज़ार चार सौ चौंसठ वोट पाकर। फिर जनार्दन यादव ने पार्टी बदल दी और ये जनता पार्टी में शामिल हुए और चुनाव जीते फिर से और ये चालीस हज़ार छः सौ सैंतालीस वोट पाए। और महेश्वर प्रसाद सिंह सी पी आई के उम्मीदवार, कम्युनिस्ट पार्टी के उम्मीदवार सोलह हज़ार एक सौ पचासी वोट पाकर दूसरे नंबर पर रहे। फिर उन्नीस सौ अस्सी आते आते फिर से congress ने यहाँ पर जीत हासिल की और congress के नील मोहन सिंह जो कि चौबीस हज़ार नौ सौ बारह वोट पाकर धीरेन्द्र प्रसाद यादव जनता पार्टी के उम्मीदवार को हराया जो कि इक्कीस हज़ार नौ सौ बारह वोट पाए थे। फिर उन्नीस सौ पचासी में फिर से नील मोहन सिंह चुनाव जीतने में कामयाब रहे, congress के उम्मीदवार थे और इस बार ये अट्ठावन हज़ार आठ सौ सतहत्तर वोट पाए। और धीरेन्द्र प्रसाद यादव एल के डी के उम्मीदवार थे, तेरह हज़ार एक सौ सोलह वोट पाकर दूसरे नंबर पर रहे।
अब आपको बताते हैं उन्नीस सौ नब्बे के चुनाव में माधव मंडल निर्दलीय उम्मीदवार पहली बार यहाँ से चुनाव जीता और एक ही बार यहाँ इस सीट पर निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव भी जीता है अमरपुर विधानसभा सीट पर छत्तीस हज़ार चार सौ छाछठ वोट पाकर। और कमलदेव प्रसाद यादव congress के उम्मीदवार दूसरे नंबर पर थे उनतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस वोट पाकर। लेकिन उन्नीस सौ पंचानवे के चुनाव में जनता दल यहाँ से चुनाव जीते सुरेंद्र प्रसाद सिंह जो कि जनता दल के उम्मीदवार थे चौंतीस सौ चौंतीस हजार दो सौ सतासी वोट पाए थे, जबकि विनय बिहारी सिंह बीपीपी के उम्मीदवार थे और ये उन्नीस हज़ार सात सौ चौदह वोट पाकर दूसरे नंबर पे थे। फिर उसके बाद दो हज़ार के चुनाव में सुरेंद्र प्रसाद सिंह जो कि जनता दल के टिकट पर चुनाव लड़े थे उन्नीस सौ पंचानवे, वो दो हज़ार में rjd में शामिल हो गए और rjd की तरफ से जीत हासिल की उनचास हज़ार एक सौ चौवालीस वोट पाकर। और वेदानंद सिंह एस ए पी पार्टी के उम्मीदवार उनतालीस हज़ार नौ सौ चौंतीस वोट पाकर दूसरे नंबर पर रहे। फिर दो हज़ार पाँच के फरवरी वाले चुनाव में rjd के उम्मीदवार सुरेंद्र प्रसाद सिंह दूसरी बार चुनाव जीतते हैं और rjd भी यहाँ पर दूसरी बार चुनाव जीतती है। सुरेंद्र प्रसाद सिंह फरवरी में इकतीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस वोट पाते हैं और वेदानंद सिंह jdu के उम्मीदवार दूसरे नंबर पर रहते हैं पच्चीस हज़ार एक सौ नौ वोट पाकर। अब आपको बताते हैं दो हज़ार पाँच के अक्टूबर वाले चुनाव में फिर से सुरेंद्र प्रताप सिंह rjd के उम्मीदवार चुनाव जीतने में कामयाब होते हैं तैंतीस हज़ार छः सौ नवासी वोट पाकर। वेदानंद सिंह दूसरे नंबर पर रहते हैं jdu के उम्मीदवार इकतीस हज़ार दो सौ अठहत्तर वोट पाकर। लेकिन उसके बाद दो हज़ार दस और दो हज़ार पंद्रह दोनों बार से यहाँ से जनार्दन मांझी चुनाव जीते हैं, jdu के उम्मीदवार हैं, सैंतालीस हज़ार तीन सौ वोट पाए थे दो हज़ार दस में और दो हज़ार पंद्रह में ये तिहत्तर हज़ार सात सौ सात वोट पाए। जैसा कि आप जानते हैं दो हज़ार दस के चुनाव में bjp और jdu साथ में चुनाव लड़ी थी, जबकि पंद्रह के चुनाव में bjp और jdu का गठबंधन टूट गया था। jdu जो है वो rjd और congress के साथ मिलकर महागठबंधन में चुनाव लड़ रही थी और जनार्दन मांझी चुनाव जीते थे तिहत्तर हज़ार सात सौ सात वोट पाकर और मृणाल सिंह मृणा माफ कीजिएगा मृणाल शेखर जो कि bjp के उम्मीदवार हैं इकसठ हज़ार नौ सौ चौंतीस वोट पाकर दूसरे नंबर पर रहे। अब आपको दोनों की तस्वीर दिखा देते हैं। ये जनार्दन मांझी की तस्वीर है जो कि jdu के उम्मीदवार थे और दो हज़ार दस दो हज़ार पंद्रह में ये अमरपुर विधानसभा सीट से विधायक हैं और ये मृणाल शेखर की तस्वीर है जो कि bjp के उम्मीदवार थे अमरपुर विधानसभा सीट पर दो हज़ार पंद्रह में और बारह हज़ार वोटों से चुनाव हार गए थे।
तो दोस्तों ये था अमरपुर विधानसभा सीट का इतिहास। लेकिन अगर आप बिहार के एक एक विधानसभा सीट का इतिहास जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ये वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करिए दोस्तों। शुक्रिया।